झारखंड की चित्रकला paintings of jharkhand. तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में अभी बात करेंगे हम लोग स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला के बारे में, जो कि झारखंड की चित्रकलाओं में एक और इम्पोर्टेंट चित्रकला है, आर्ट है। तो यहाँ पर है जादोपटिया, कोहबर और सोहराय चित्रकला होता है, आप लोगों को मालूम होगा ही। अगर आप लोगों को इसके बारे में जानकारी देखना है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए जो है लिंक है, तो उस लिंक पर जाकर के आप लोग क्लिक करके जादोपटिया, कोहबर और सोहराय चित्रकला के बारे में पूरी तरीके से जानकारी को देख सकते हैं। तो अभी हम लोग जो बात करेंगे वह है स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला क्या है। यह चित्रकला स्क्रॉल पेंटिंग्स के अंतर्गत झारखंड में विकसित झारखंड की नई चित्रकला है। इस चित्रकला में धान के पुआल पर पेंटिंग की जाती है। तो दोस्तों ये जो है स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला वह झारखंड में ही विकसित हुआ है और झारखंड की नई चित्रकला है, यानी कि सबसे नया जो चित्रकला है, आर्ट है, वह झारखंड में विकसित हुई है, जिसका नाम है स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला। और इस चित्रकला में जो है धान के पुआल पर पेंटिंग की जाती है। तो धान का जो पुआल है उसको अच्छे तरीके से सजा लिया जाता है, उसके बाद में वहाँ पर पेंटिंग की जाती है स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला में। इसमें धान के पुआल को फैलाकर ताप द्वारा समतल किया जाता है, फिर चित्रकार द्वारा इस पर चित्र बनाया जाता है। तो दोस्तों यह जो है धान का पुआल है उसको सबसे पहले फैला दिया जाता है। फैलाने के बाद में वहाँ ताप द्वारा उसको समतल किया जाता है और जो चित्रकार होते हैं वो उस समतल किया हुआ जो धान का पुआल होता है उस पर चित्र बनाता है। चित्र बनाने के बाद में वहाँ पर उस पर पेंट किया जाता है, यानी कि रंग चढ़ाया जाता है। फिर रंग चढ़ाने के बाद में इसको अलग कर दिया जाता है, यानी बना हुआ चित्र को काट कर अलग कर दिया जाता है। फिर कटे हुए चित्र को रंगीन या काली पृष्ठभूमि की सतह पर चिपका कर फ्रेम किया जाता है। तो जो चित्र बन जाता है उसको फिर वहाँ जो है बनाया रहता है वहाँ से काट करके अलग कर लेते हैं और फिर जो चित्र होता है उसको जो बैकग्राउंड में रंगीन या तो फिर काली पृष्ठभूमि का जो सतह होता है, यानी कि बैकग्राउंड जो होता है उसको चिपका दिया जाता है वहीं पर, और फिर वो जो चित्र बन जाता है पूरी तरीके से रंगीन वाला उसको फिर फ्रेम कर लिया जाता है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि इस प्रकार से इसको किया जाता है। इसके बारे में भी आप लोगों को मैं यहाँ पर बताता हूँ। तो मान लेते हैं जैसे कि इस प्रकार का है और यहाँ पर धान के महीन पुआल को इस प्रकार से सजा करके रख दिया जाता है, पूरी तरीके से इसको भर लिया जाता है। बहुत महीन काम होता है तो इसको इस प्रकार से पूरा भर दिया जाता है। फिर भरने के बाद में जो पुआल है उसको समतल करने के लिए ताप दिया जाता है, यानी कि साइड साइड से थोड़ा सा अच्छी तरीके से बांध दिया जाता है और वो ताकि इधर उधर घिसके नहीं पुआल सब। और फिर यहाँ मान लेते हैं आप लोगों को एक पत्ता बनाना है, तो पत्ता बनाने के लिए सबसे पहले आप जो है इस प्रकार से चित्रकार के द्वारा ड्रॉ किया जाएगा। उसके बाद में पत्ता बन जाएगा और फिर यहाँ पे जितना भी रंग चढ़ाना होगा वो चढ़ा लेगा। जैसे हरा कलर का पत्ता है तो हरा कलर में वो बना लेगा, साथ ही साथ जो डाली है, जो टहनी है, उस सबको भी जिस प्रकार से बनाना रहेगा उस प्रकार से बना कर रंग चढ़ाने के बाद में उसको यहाँ से काट करके अलग कर दिया जाएगा। और काट कर जैसे अलग कर दिया जाएगा तो इस प्रकार का आप लोगों का जो है चित्र बन करके निकल के सामने आएगा। और बाद बाकी ये जो सारी चीज़ें रहेंगे इधर वाले और इधर वाले, ये सब सारे अलग हो जाएंगे, लेकिन जो मेन चित्र हो जाएगा आपका ये हो जाएगा। और इसके बाद में इस जो है पत्ता का यानी कि जो चित्र है उसके बैकग्राउंड में आप लोगों का रंगीन या तो फिर काली वाला जो सतह रहेगा, काला वाला जो भी सतह रहेगा उस पर इसको चिपकाया जाएगा। तो सिर्फ और सिर्फ केवल पत्ता को चिपकाया जाएगा ये रंगीन या काली पृष्ठ में, जिस प्रकार से जरूरत रहेगा, जो थोड़ा सुइटेबल रहेगा उस प्रकार से इस चित्र को चिपकाया जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोगों को जो है जो चित्र मिल जाएगा रंगीन किया हुआ, उसको फिर फ्रेम कर लिया जाएगा, उसको साइड साइड से फिर पूरे अच्छे तरीके से फ्रेम करके रख दिया जाएगा। तो यही होता है स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला। तो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि धान के पुआल पर पेंटिंग की जाती है और उसको काट करके अलग हो जाने के बाद में रंगीन या काली पृष्ठभूमि की सतह पर चिपका करके फ्रेम कर दिया जाता है। तो इससे इस प्रकार का जो चित्र बन जाता है। तो यही एक है झारखंड में विकसित नई चित्रकला है झारखंड के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में हम लोग और कुछ चीज़ों को थोड़ी सी जानते हैं, जो भी चित्रकला के बारे में बात हो रही थी थोड़ा सा जानकारी को देख ही लेते हैं। तो यहाँ पर है कि सोहराय चित्रकला, कोहबर चित्रकला, जादोपटिया चित्रकला और स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला सभी स्क्रॉल पेंटिंग्स के उदाहरण हैं। तो ये जो चीज़ें, जो चित्रकलाएं हैं यहाँ पर, ये सब सारी चीज़ें स्क्रॉल पेंटिंग्स के उदाहरण हैं। अब देखते हैं कि स्क्रॉल पेंटिंग क्या होता है, तो उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी को देखते हैं क्या है। स्क्रॉल पेंटिंग्स का श्रेय झारखंड में संथाल आदिवासी को दिया जाता है। तो स्क्रॉल पेंटिंग्स का जो श्रेय है वो झारखंड में संथाल आदिवासियों को दिया जाता है, यानी कि सबसे पहले संथाल आदिवासियों के द्वारा ही स्क्रॉल पेंटिंग्स का यहाँ पर उपयोग किया गया था, या तो फिर आप कह सकते हैं कि आविष्कार किया गया था। यानी कि स्क्रॉल पेंटिंग्स सबसे पहले झारखंड में संथाल आदिवासियों के द्वारा ही शुरुआत किया गया था। स्क्रॉल पेंटिंग्स मुख्य रूप से कागज़ या कपड़े पर बनाया जाने वाला पेंटिंग है। तो ये आप लोग देख रहे हैं कि स्क्रॉल पेंटिंग जो है उस पर कागज़ पर या तो फिर कपड़े पर जो भी चीज़ चीज़ें बनाई जाती हैं, यानी कि चित्र बनाई जाती हैं, तो उसी को हम लोग स्क्रॉल पेंटिंग कहते हैं। इसमें कागज़, कपड़ा और साथ साथ अभी देख रहे हैं आप पुआल का भी यूज होने लगा है। तो आप लोग इस प्रकार से इसको कह सकते हैं कि स्क्रॉल पेंटिंग्स में कपड़ा और कागज़ के साथ साथ में पुआल का भी उपयोग होने लगा है। दोस्तों आप लोगों को एक चीज़ और जानकारी को ध्यान रखना है कि सोहराय चित्रकला और कोहबर चित्रकला जो है उसको भारत सरकार की ओर से जी I tag दिया गया है। और यह कब दिया गया? तो यह 2020 में दिया गया है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि सोहराय चित्रकला और कोहबर चित्रकला को 2020 में जी I tag मिला है, ये इम्पोर्टेंट है। तो इस प्रकार से आप सारी चीज़ों को जानकारी को ध्यान रखेंगे। तो यही था झारखंड की चित्रकला में स्ट्रॉ आर्ट चित्रकला के बारे में, जो कि सबसे नया चित्रकला है और झारखंड में ही विकसित हुआ है।